आज की इस वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ शाही पनीर की रेसिपी बहुती एजी और सिंपल वे में मैं आपको इसे बनाना से खाऊंगी आई है है क्या लाजवाब लग रही है ये देखिये तो चलो बिना कोई टाइम बर बाद किये खाना बनाना मनलब शाही पनीर बनाना शुरू करते हैं तो शाही पनीर बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक कड़ाई पे कुछ थोड़ा साथ तेल टू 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 टेबिल स्पून तेल गरम किया है अब इसमें मैं डाल दूंगी दो दालचीनी एक स्टार दो लाइची चार से पाच लवंग एक चुटकी जीड़ा दो तेज पत्ते आलकर इसे कुछ सेकेंड के लिए फ्राई कर लूँगी इसमें मैं डाल देती हूँ चॉप किये हुए अनियन्स मतलब प्यास मैंने यहाँ पे एक लाज साइज प्यास लिया है इसको मैं लाइब ब्राउन होने तक प्राय करूंगी इसमें डाल देती हूँ छे से साथ लेसून थोड़े से चॉप किये हुए अद्रक जर के लिए फ्राय कर लेती हूँ इसमें मैं दो सुखी लाल मिच जाल देती हूँ यह आपको पहले ही डालना है सॉरी मैं बूल गई थी तो अभी मैं डाल रही हूँ यह पहले डालेंगे तो अच्छे से चिली जो है वो फ्राय हो जाएंगे प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है अब मैं इसमें डाल दूँगी चॉप की हुए टमाटर यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज चॉप की हुए टमाटर लिये है तेर के लिए सॉटे कर लेती हूँ अब इसमें मैं डाल दूँगी एक चुटकी नमक ताकि टमाटर जल से जल पग जाए कर लेती हूँ मैं डाल दूँगी साथ आठ बदाम और साथ आठ काजू अब इसमें मैं डाल दूँगी हाफ कॉप वाटर पानी ताकि हमारा जो टमाटर है वो जल्दी पग जाए माटर को बिल्कुल सॉफ्ट एंड मशी कर लेना है इसमें मैं डाल दूँगी वन टेबिल स्पून कश्मीरी रेच चिली पाउडर सॉटे कर ले टमाटर सॉफ्ट और मशी हो चुका है अब हम इसका एक पेस्ट तयार करेंगे तो सारी मसालों को मैंने मिक्सर ग्रैंडर में ग्राइंड कर लिया है और कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी तयार हो चुकी है मैं फिर से एकड़ाई ले लेती हूँ और इसमें मैं टू टेबिल स्पून बटर डाल दूँगी तो इसमें अब हम डाल देते हैं चॉप किये हुए लैसून अब है मैंने तीन चार कलिया लैसून के बारिकी से काट लिया था तो इसमें फ्राइ हो जाने के बाद मैं अपना जो प्यूरी हमने बनाया था वो मैं डाल देती हूँ अब जिस मिक्स्चर ग्रैंडर में मैंने मिक्स्टी ना पता कि अपना एंवाह कि उस्टी सेक ना ही यह अपनाया थे अपनाया थे च्प्सट्र बनाया था मैंने पेस्ट बनाया था टोमेटों का उस Grinder में मैं 1 और सारे मसालों को वाश ओफ कर दोंगी और इसी दूत को मैं इस प्यूरी अंदर डाल देती हूँ ए इसलिए मैं इसे शाही तरीके से बना आप चाहे तो दूद की जगे पानी भी डाल सकते हैं से 10 से 15 मिनिट तक मीडियम फ्लेम में आपको पकाते रहना है और स्टर करते रहना है अब इस स्टेज में मैं डाल दूंगी दही दही को मैंने अच्छे से फेट लिया है ताकि यह डालने के बाद फट ना जाए और मैंने के ऐस सेमक्ति-व्लेवाते का सेमय magic को मीडियम फ्लेम कर रखा है अब मैं इसमें डाल देती हूं एक वाटी दही इसे मैं 5-7 मिनिट तक लो फ्लेम पे पकाऊंगी अब मैं इसमें डाल देती हूँ क्रश करके कस्तूरी मेती कस्तूरी मेती बहुत ज़रूरी है क्योंकि कस्तूरी मेती के वज़े से ही एक बटरी फ्लेवर आता है वाँ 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 क्या खुश्बू है चलो इसमें मैं डाल देती हूँ वन टेवल स्पून गरम मसाला पाउडर मिक्स कर लेती हूँ अब इस स्टेज में मैं थोड़ा सा नमक चक कर लेती हूँ मुझे लगता है मुझे थोड़ा नमक देना चाहिए इसलिए मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ और सारे पनीर एक एक करके डाल देती हूँ पाच मिनिट के लिए इसे लीट बन करके पकने देती हूँ यह हमारी शाही पनीर बिलकुल बन के तयार है एंडिंग में मैं थोड़ा सा फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ यह मेरी घर पे बनाई हुई फ्रेश क्रीम है आप चाहे तो मार्केट से भी ला सकते हो अब भी इस रसिपी को जरू ट्राइक कीजेगा और मुझे फेडबैक दीजेगा एंडिंग यह लाकार इस बीड़ू इस अजयर इस पर ट्राइड नहीं टाइड का है thank you so much bye